तो हेलो नमस्टें शुष्ट्यागाल जी सारे अनू वी आर बैक विद अनधर वीडियो और आज मैं आपके लेके आ गया हूँ ब्रेकफास्ट की सबसे टॉप सेलिंग आइटम छोले बटूरे यहां के पनीर वाले चोले बटूरे बहुत फेमस हैं और अगर मैं आपको लोकेशन की बात करूं मैं इस टाइम पर खड़ा हूं त्री नगर में और यहां की लोकेशन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल यहां यहां पर इन Wanna說 को अफने टाइम से यहां पर पोष्ते हैं कि नहीं से लगते हैं summary टो अगल जी आप छोले बटूरे खा रहे हैं यहां के राफो बहुत है इनके पिछले ब्रास इसक colonial ऊपकर का suivने द्सक्राइन साइत्व है पिछले धायर गा war हैं इस टाइम थोड़े से घ्राग कम होते हैं इस टाइम आजाओ आप तो सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाना चाहूंगा जो यहां की है सैनेटाइसेशन का पूरा ख्याल रखा जाता है यहां पर देखे ग्लाएस पर पाइन रखी है यहां पर चोले और उस साइड पर पीछे जो यह वहां पर भटूरे बन रही हैं आप आपको गाएक चलिए तो मैंने तो बताया ही था पनीर वाले छोले भटूरे अब उसमें भटूरे में पनीर फिल होता हुआ दिखाएंगे वह देखिए वह मैश करा वह पनीर है और उसमें देखिए कैसे वह भटूरे बनाएंगे उसके अंदर फिल करगे तो अब लगवाते हैं अपने छोले वुटूरे की प्लेट और साथ में लगवाएंगे छोले चावल की प्लेट दोनों चीजे हम हाफ हाफ प्लेट लगवाएंगे और आपको बताएंगे उसका टेस्ट कैसा है बारी आगई है टेस्टिंग की लग चुगी है अपनी हाफ प्लेट छोले बटूरे की और हाफ प्लेट छोले चावल की छोले चावल देखिए तरह कितने टेम्टिंग लग रहे हैं देखने से और भाई इसको खाने के लिए तो मैं बस वेट नहीं हो रहा बरसे पहले जल्दी से मास्क उतार लें हाथ सैनेटाइज हो चुकी है है कि इसनेट करते हैं टेस्टिंग और पहले प्राइस बता दूं आप लोगों को मैं जो छोले बतूरे की फूल प्लेट की प्राइस ऑब हें 40 रुपीस और हाफ हमने लिए 25 की हाफ प्लेट जो है उसका प्राइस 25 और इसका भी हाफ प्लेट का से चार्ट करना चाओंगो कि यह आइटम में पहली बार खा रहा हूं कि चोले चावल में सबसे पहले उन्होंने चावल के बाद बालक डाली दी उसका बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा है और छोले ना इतने स्पाइसी हैं बहुत बड़िया क्लेवर आ रहे हैं तो इसके लिए तो थम्जप है बाई अगला ट्राय करते हैं तो बात करते हैं अपने चोले बटूरे की तो भाई अभी तब गरम है चोले बटूरे और यह देखिए यह चोले लगाए प्याज और यह अचार गाजर वाला बात करें इसके टेस्की तो अब समझ में आया कि यह इतनी होट सेलिंग आइटम क्यों है फ्लेवर बहुत टेस्टी बच्चों के लिए भी अगर मैं रेटिंग की बात करूं तो इसे मैं देना चाहूंगा नाइज आउट अफ टेन और छोले चावल की रेटिंग अगर देना चाहूं तो मैं 8.5 आउट आउट अफ टेन दूगा तो भाई अब हम इसका इनका रायता टेस्ट करते हैं पिलकुल जो कहते हैंने पानी पानी वाला वो नहीं है इनका रायता बहुत बढ़ी आ रायता है इनका बहुत बढ़ी है रायता मैं तो इनकी खोली दो आइटम की रे रह ओ Але आपको इनकी जितनी आइटम सहां सब की रेव्युर मोत बढ़ी हा थे तो खतम करें अपना breakfast पास्ट फिर मिलते हैं आप से वीडियो के अंड में तो end करते हैं इस वीडियो यहे पर अगर आपको मारी वीडियो अच्छ ही लगिए तो वीडियो को लाइक करदेना चैनल को सब्सक्राइब कर देना तब तक के लिए गुट बाई टेक केर